अस्सलामुअलैकुम हज़रात, pakwanhazirhai में आप सबका स्वागत है और उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे, सेहतयाब और तंदुरुस्त होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं छर्री के आलू, वो भी ज़ीरे वाले। ये छर्री का जो आलू होता है, ये छोटे-छोटे आलू होते हैं जो अक्सर सर्दियों में ही मार्केट में आते हैं। इसके लिए मैंने कुकिंग वेसल लिया है, यानी कि कुकर, और उसमें अब हम डालेंगे तेल और तेल को खूब अच्छे से गर्म करके हम इसके अंदर लगाएंगे ज़ीरे का बघार। तेल को हमें बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। ये देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है और ये हमने इसमें ज़ीरा डाला है, ज़ीरा चटकना चालू हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे अपने आलू जो हमने बहुत ही अच्छी तरीके से वॉश कर रखे हैं, उन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से धोया है ताकि उसमें धूल या डस्ट वगैरह ना रह जाए। ये देखिए, और इन छर्री के आलू को मैंने सिर्फ दो ही टुकड़ों में काटा क्योंकि ऑलरेडी बहुत छोटे-छोटे हैं और इनका एक अपना ही स्वाद होता है। अब इन छर्री के आलू को हम थोड़ी देर तक तेल में चलाएंगे या आप कह दो ज़रा सा फ्राई करेंगे। इस तरीके से हम इसको अच्छी तरह से चलाएंगे और जब ये अच्छी तरह से तेल में हो चुके हैं तब हम इसमें डालेंगे नमक। ये देखिए, ये मैंने नमक लिया है, ये सेंधा नमक है जो जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। अब हम इसमें डालेंगे मिर्च और नमक मिर्च डालने के बाद हम इन इन्हें आलू में बहुत अच्छे से चलाएंगे ताकि नमक मिर्च इवनली स्प्रेड हो जाए, क्योंकि ये छोटा-छोटा आलू है जो सर्दियों में यूजुअली मिलता है और इसमें कहीं पर नमक या मिर्च ना रह जाए तो इन्हें बहुत अच्छी तरीके से चलाना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ कहीं नमक फीका रह जाएगा, कहीं मिर्च तेज़ हो जाएगी, मतलब पॉसिबिलिटी कुछ भी हो सकती है, इसलिए इसको बहुत अच्छी तरीके से चलाना बहुत ज़रूरी है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें हम ढक्कन लगाएंगे और एक या दो सीटी आने तक आलूओं को पकाएंगे ताकि आलू बहुत अच्छे से गल जाएं। ये देखिए मेरे आलू जो हैं वो हो गए हैं बहुत अच्छे से और मैंने इसमें एक बूंद पानी नहीं डाला है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से गल चुके हैं। और ये जो आप धुआं देख रहे हैं, एक्चुअली ये मैंने एकदम ढक्कन हटाकर आपको दिखाया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। आप जानते हैं कसूरी मेथी कितना स्वाद देती है, अगर किसी भी डिश में या सालन में डल जाए तो। ये कसूरी मेथी मैंने डाल दी है और अब जो है मेरे आलू पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन एक बार कसूरी मेथी डालने के बाद हम चम्मच से इन्हें मिला देंगे। देखिए ये कितने ही बढ़िया टेक्सचर आ रहा है और एकदम बढ़िया पके हुए आलू हैं। अब हम क्या करेंगे, इन्हें सर्विंग के लिए निकालेंगे। छर्री का आलू ऐसा होता है, अगर हम इसे सिर्फ अच्छे से धो लें तो हमें इसके छिलका उतारने की ज़रूरत नहीं होती।
और ये इतने स्वाद पकते हैं कि अगर आप सफ़र में भी जाना चाहें, क्योंकि इसमें पानी का कंटेंट तो होता नहीं है, तो आप इन्हें आराम से ले जा सकते हैं। अब ये डाला है मैंने इसमें hara dhaniya. अब hara dhaniya डालने के बाद मैंने इसे चला दिया है और मैं इसे एक हल्की सी भाप में पकाऊंगी ताकि hara dhaniya जो है वो गल जाए। ये देखिए, ये hara dhaniya है हमारा और मैंने इसे एक भाप में पका लिया है और ये अच्छे से पक चुका है। अब हम इन्हें इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया। देखिए बहुत ही अच्छे और बढ़िया आलू पके हैं। ये बहुत ही जायकेदार आलू बने हैं। आप इन्हें रोटी से खाइए, पूरी से खाइए, पूरी से तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। आप मेरी रेसिपी को अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी। मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना ध्यान रखिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।